Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. चलिए स्टार्ट करते हैं मैथ्स की क्लास। टॉपिक चल रहा है इंटीग्रल और हम पढ़ रहे हैं इंटीग्रल। तो आज एक्सरसाइज नंबर के 7.3 के कुछ कंसेप्ट, कुछ इंपॉर्टेंट डाउट्स देख रहे हैं। सो ये टॉपिक है इंटीग्रल। चलिए तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर हमारे पास <clears throat> जो भी हर्ष बैच चल रहा है, तो हर्ष बैच में हमारे पास जो डाउट है, यहाँ पर डाउट हमारे पास है क्वेश्चन नंबर, सबसे पहले हम उठाएँगे क्वेश्चन नंबर 21। तो 21 क्वेश्चन में इंटीग्रेशन करने को बोला गया है, तो बहुत सिंपल क्वेश्चन यहाँ पे है। क्वेश्चन नंबर 21 देखिए। ओके, क्वेश्चन नंबर 21 जो है काफ़ी ज़्यादा सिंपल है। उसमें कहा गया है कि इंटीग्रेशन हमको बताना है, integration of sine inverse cos x. तो I is equal to अपन ने लिख लिया भाई साहब साइन इनवर्स और ये क्या है कॉस एक्स। बच्चों आप लोग सब लोग जानते हो कि I is equal to ये हो गया साइन इनवर्स, और कॉस एक्स को हम क्या लिखते हैं, कॉस एक्स को लिखते हैं sine of pi by two minus का एक्स। तो साइन से साइन इनवर्स एलिमिनेट हो जाएगा और I is equal to bracket के अंदर बचेगा only pi by two minus x. अब आइए इसको इंटीग्रेट कर देते हैं। Okay, so I is equals to integration of pi by two का डी एक्स और माइनस ऑफ कितना एक्स का डी एक्स। तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा पाई एक्स बाई टू और minus x square upon two plus कितना सी। तो ये इसका आंसर बनेगा minus pi x by two और minus <coughs> x square by two plus c. Clear है? चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। जो डाउट है हमारे पास वो क्या है भाई साहब। अगला क्वेश्चन है हमारे पास क्वेश्चन नंबर 22 एनसीईआरटी का question number 22। Okay, question number 22 मैं कहूँगा कि आप इसको थोड़ा सा घर से लगा के आपको जाना पड़ेगा इस क्वेश्चन को, तब से आप ये एग्जाम में बनेगा। ये क्वेश्चन क्या है, ये क्वेश्चन कह रहा है वन अपॉन इंटीग्रेशन करना आपको one upon cos of x minus a into cos of x minus b. देखिए आपके पास एंगल में cos x minus a x minus b है, मतलब न्यूमरेटर में भी आपको एंगल में x माइनस ए और x माइनस बी बनाना है। आपको ऊपर भी एंगल में क्या बनाना है, x माइनस ए और x माइनस बी। तो इसके लिए क्या करिए आप, ये इंटीग्रेशन है, ये लगा हुआ है, तो आप क्या करिए कि यहाँ पर आप one upon sine of a minus b का डिवाइड कर दीजिए और ऊपर जो है आप sine of a minus b का मल्टीप्लाई कर देंगे। इससे फ़ायदा क्या होता है देखिए, क्योंकि जब ये टूटेगा तो साइन ए माइनस बी जो होगा ये कॉस की फॉर्म में टूटेगा, बट इतनी जल्दबाजी नहीं है अभी, देखो आराम से आप। ये cos of x minus a है और ये है into cos of x minus b. अब आप थोड़ा सा यहाँ पे ध्यान दीजिए तो आपको बिल्कुल अच्छे से समझ में आएगा। मैंने लिखा I is equal to one upon sine a minus b, बस कन्वर्ट करने का ही पूरा का पूरा प्रोसेस है। जैसे ही कन्वर्ट हो जाएगा, थोड़ा सा पीछे हो जाओ बेटा आप, ओके, तो जैसे ही ये कन्वर्ट हो जाएगा पूरा का पूरा, तो फिर इसमें प्रॉब्लम बिल्कुल नहीं होने वाली। बट कन्वर्ट कैसे होगा, बस ये स्टेप देखिए, ये स्टेप जो है बड़ा अच्छा है यहाँ पे। बेटा अगर आ, मैं कहूँ आपको कि साइन ब्रैकेट के अंदर आप x ऐड किया आपने, क्योंकि ये प्लस x है, यदि नहीं समझ में आ रहा तो ये लीजिए a माइनस बी प्लस का x और माइनस का x। अब तो समझ में आ रहा है ना, आपने ऐड कर दिया प्लस एक्स और माइनस का x, नीचे बिल्कुल वैसे का वैसे ही बने दीजिए जो है cos x minus a into cos of x minus b। अब जरा अरेंज करिए, देखिए इस x को इसके साथ ले लीजिए, ओके। तो ये क्या चलेगा भाई साहब, ये चलेगा one upon sine A minus B, ये तो एज इट इज चलेगा इंटीग्रेशन के अंदर। हाँ, नीचे जो है cos x minus a cos x minus b, बिल्कुल उसको वैसे ही रहने दीजिए, x minus a into cos of x minus b, इससे कोई प्रॉब्लम नहीं, बट ऊपर थोड़ा संभालिए आप। अब देखिए साइन, सबसे पहले इस x को और इस x b को आप साथ में ले लीजिए, तो ये क्या हो गया x माइनस बी हो गया जी। अब आपके पास बचा माइनस एक्स प्लस ए या बचा a माइनस एक्स। अगर आप यदि माइनस साइन कॉमन ले लेंगे तो ये क्या बन जाएगा, माइनस का x माइनस ए, तो यहाँ से माइनस साइन कॉमन लीजिए और ये क्या बन गया x माइनस ए, ओके बन गया ये। अब चलिए अब लगा दीजिए इसमें फॉर्मूला, आइए तो इसमें फॉर्मूला लगाते हैं, इसको मैं क्रॉप करके अगले पेज पे ले चलता हूँ तो आपको समझ में भी अच्छे से आ जाएगा। चलिए इसको क्रॉप कर दो भाई। हम्म। ओके, तो ये देखिए ये आपके पास में फंक्शन इतना आ चुका है। अब देखिए मैं इसको कैसे एडजस्ट करता हूँ। So I is equal to one upon sine A minus B, ये तो वैसे का वैसे ही है। इंटीग्रेशन के अंदर साइन ए माइनस बी का फॉर्मूला जानते हैं, sine A cos B minus cos A sine B, तो ये ब्रेक हो जाएगा sine of x minus B cos of x minus A minus sine B cos A sine x minus A into cos x minus B. क्यों भाई, हो जाएगा कि नहीं होगा? और ये जो कॉस वाला टर्म है इसको आप इसमें भी डिस्ट्रीब्यूट कर दो और इसमें भी दे दो, तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा cos x minus A cos x minus B, और यहाँ भी cos x minus A cos x minus B. ये देखिए बेटा, इससे ये कैंसिल हो गया और कॉस एक्स माइनस ए से cos x minus A cancel हो गया। So I is equal to one upon साइन के अंदर a minus b okay sine upon cos कितना होता है भाई? टेन होता है तो ये हो जाएगा tan x minus b okay minus integration के अंदर ही चल रहा है ये। माइनस साइन अपॉन कॉस कितना होता है? Tan x minus a x minus a okay तो अभी रिसेंटली आपको मैंने टेन एक्स का इंटीग्रेशन और यहाँ पे क्या लगा है? डी एक्स तो ये जो है, ये तो चलता रहेगा। <clears throat> ठीक है ना? तो टेन का इंटीग्रेशन आपने क्या पढ़ा है? टेन का इंटीग्रेशन पढ़ा है लॉग सेक एक्स क्या पढ़ा है? लॉग सेक एक्स ठीक है ना? आपने टेन का इंटीग्रेशन भी पढ़ा होगा। तो टेन एक्स का इंटीग्रेशन आता है माइनस लॉग कॉस एक्स भी बोलते हैं इसी को। और इसी को क्या बोलते हैं? Log of sec of x क्योंकि माइनस ऊपर चला आ जाता है तो कॉस का वन अपॉन कॉस सेक बन जाता है। पता होगा ना आप लोग को? तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं, जो पीछे अपन ने सॉल्व किया है। तो पीछे सॉल्व किया तो क्या था बाहर? One upon sine A minus B था। ओके अब देखिए इंटीग्रेशन में क्या आएगा देखिए तो इतना तो हो गया, इसको बैक करता हूँ मैं। यस इंटीग्रेशन में टेन एक्स माइनस बी का इंटीग्रेशन होगा log sec x minus b minus log sec x minus a. होएगा कि नहीं होगा? Log sec x minus b minus log sec x minus a, इतना हो गया। लॉग की प्रॉपर्टी होती है भाई साहब, क्या होती है property? Log a minus b equal to log a upon log b तो यहाँ पे प्रॉपर्टी लगा दीजिए। लॉग ए ए ये है बी ए है तो log of sec of x minus b upon sec of x minus a mod बंद कर दीजिए। अब देखिए ये जो लॉग है सेक कॉस में पलट जाएगा तो नीचे वाला ऊपर चला जाएगा और ऊपर वाला नीचे आ जाएगा। यही आपका आंसर शीट में आंसर दिया गया है one upon sine A minus B और ये हो गया log cos of x minus a upon cos of x minus b plus c. This is your answer.
Integration नहीं होगा।
वो तो कांस्टेंट है ना बेटा, कांस्टेंट का क्या इंटीग्रेशन रखोगे, इसमें तो कुछ है ही नहीं है, कांस्टेंट है बाहर आ गया। आगे बात समझ में, फिनिश। ओके, तो ये था बच्चों आपका <clears throat> इंटीग्रेशन। अब चलिए अब करते हैं अगला formula based. Okay, next format है, नेक्स्ट टाइप क्या है इंटीग्रेशन। अगला टाइप ऑफ इंटीग्रेशन है फॉर्मूला बेस्ड। तो आपको कुछ इंटीग्रेशन के स्टैंडर्ड फॉर्मूले हैं, आपको उनको फॉर्मूले को डायरेक्टली याद करना पड़ेगा। आप उनको याद कर लीजिए। जैसे कुछ फॉर्मूले मैं आपके सामने लिख रहा हूँ, तो पहला फॉर्मूला है d x upon x square minus a square. जैसे ये फॉर्मूला आपको दिया गया है, तो इसका डायरेक्टली इंटीग्रेशन कितना होता है, one upon two a log of x minus a upon x plus a. तो ऐसे आठ फॉर्मूले हैं आपको, नाइन फॉर्मूले हैं, सिक्स प्लस थ्री कितने फॉर्मूले हैं, नाइन फॉर्मूले। उन सभी फॉर्मूलों को आप याद कर लीजिए और इसी तरीके से ये फॉर्मूले में अब जब आपको बन जाएंगे तो इस पर आपके बेस्ड क्वेश्चन होने शुरू हो जाएंगे। ये फॉर्मूले आपको याद करने बहुत ज़रूरी हैं। ओके बच्चों, ओके, तो फॉर्मूला तो याद करना ही पड़ेगा। आइए कुछ क्वेश्चन देखते हैं इस पर बेस्ड, तो आपको समझ में आएगा कि इनको हम अप्लाई कैसे करते हैं, ठीक है ना। तो ये काफ़ी सारे फॉर्मूले हैं, यस छः तो आपके पहले लिखे हैं और तीन फिर बाद में लिखे हुए हैं, है ना। तो कुछ फॉर्मूले जैसे जैसे आते जाएँगे मैं आपको क्वेश्चंस भी बताता जाऊंगा उस टाइप के। जैसे एग्जाम्पल नंबर आप ले लीजिए, एग्जाम्पल नंबर वन एट ले लीजिए, जैसे कि example number eight, example number आप एट ले लीजिए। देखिए ये आपके पास डायरेक्टली दिया गया है कितना, डी एक्स अपॉन, तो डी एक्स को किनारे कर लो भाई, और one upon x square minus sixteen. देखिए बहुत ही सिंपल फार्मूला है, यहाँ आएगा one upon x square minus four का स्क्वायर और डी एक्स। अब डायरेक्टली फार्मूला लगा लेंगे, x square minus a square का फार्मूला क्या होता है, इसका फार्मूला होता है one upon two a. Okay, तो फार्मूला लिखेंगे क्या होता है, d x upon x square minus a square का one upon two a log x minus a upon x plus a. Okay, तो one upon two a, a की जगह कौन बैठा है, four, so one upon two into four log of x minus a x minus four upon x plus four, बस तो हो गया, यही आंसर आ गया one upon eight log of x minus four upon x plus four. ठीक है जी, तो ये हो गया। अब देखिए मेन, अब मैं आपको कुछ स्पेशल फॉर्मेट बता रहा हूं कि अगर आपके पास में कोई क्वेश्चन आया है इस तरीके का, <clears throat> जैसे कि समझिए अगर कोई क्वेश्चन आपके पास क्वाड्रेटिक इक्वेशन की फॉर्म में, जैसे for example d x upon d x upon a x square plus b x plus c, ये है। ओके, इस तरीके की फॉर्मेट की क्वेश्चन आ गई है, तो आप क्या करिए, इसको एक मेथड होती है जिसका नाम है completing the square, completing the, उसको यूज करके आप इसको बनाएंगे d x upon capital X square minus a square की फॉर्म में। यहाँ पे कैपिटल एक्स एक नया वेरिएबल आ जाएगा और ए एक कांस्टेंट आ जाएगा। अब बनाएंगे, अब don't worry, चिंता मत करिए, बन जाएगा। और मैं आपको बता देता, ये हो जाएगा capital X square minus a square की फॉर्म में हो जाएगा। अगर यहाँ पर d x upon under root a x square plus b x plus c है तो बेटा ये क्या बनेगी, अच्छा जरूरी नहीं कि माइनस में ही बने, हो सकता है प्लस में ही बन जाए, याद रखिएगा। अगर ये ऐसा है तो क्या बनेगा ये, तब ये बनेगा डी एक्स अपॉन ब्रैकेट के अंदर x square plus a square या x square minus a square. Okay, तो ये फॉर्मेट हो गया है। अगर आपके पास अंडर रूट के अंदर a x square plus b x plus c है तब क्या बनेगा, तब आपके पास ये बनेगा या तो x square plus a square ऊपर ही ऊपर या माइनस। तो ये तीनों के तीनों जो हैं ये स्टैंडर्ड फॉर्मूले से ही सॉल्व होंगे जो आपके बुक में दिए हुए हैं। ठीक है जी, आइए देखते हैं इसका क्वेश्चन कैसे करते हैं। एक क्वेश्चन कराऊंगा तो आपको समझ में आ जाएगा कंप्लीटिंग द स्क्वायर मेथड वाला। जैसे कि ये आपके सामने क्वेश्चन दिया गया, क्वेश्चन नंबर टू, ठीक ठाक क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर टू में कहा गया है डी एक्स अपॉन, तो डी एक्स को मैं साइड करता हूँ, हमेशा अच्छी आदत है, डी एक्स को साइड करिए। यहाँ देखिए क्या लिखा है, two x square, two x minus x square.
ओके, टू एक्स माइनस क्या दिया है, एक्स स्क्वायर, ठीक है। तो इसको देख करके मेरे मन में क्या आ रहा है फॉर्मेट भाई साहब, इसको देख के मेरे मन में फॉर्मेट आ रहा है कि ये पक्का जो बनेगा ये x square plus a square या x square minus a square की फॉर्मेट बनेगी, इसको कंप्लीटिंग द स्क्वायर करने के बाद। तो आइए बच्चों इसको कंप्लीटिंग द स्क्वायर यदि मैं करता हूँ तो ये ऊपर डी एक्स है, नीचे देखिए मैं सबसे पहले माइनस साइन कॉमन ले लेता हूँ। क्या लेता हूँ, माइनस साइन कॉमन ले लिया, तो ये कितना बचा एक्स स्क्वायर माइनस कितना टू इंटू एक्स। ओके, थोड़ा सा बस आपको दिमाग लगाना पड़ेगा, क्लास टेंथ वाली मैथ्स लगानी पड़ेगी। ये है डी एक्स, रूट के अंदर माइनस रहने दीजिए। आपने देखा होगा एक्स स्क्वायर माइनस टू है, ये ए है, माइनस टू ए, बी की जगह कोई भी नहीं है, मतलब बी कितना है one. X square minus two x, B की जगह कौन है, वन है। तो अब यदि कंप्लीट स्क्वायर बनाना चाहते हैं तो हमें क्या करना पड़ेगा, वन का स्क्वायर ऐड करना पड़ेगा, क्योंकि वन की पहचान हो चुकी है। वन का स्क्वायर क्या करना पड़ेगा, ऐड करना पड़ेगा। और रूल के अकॉर्डिंग अगर आप वन ऐड कर रहे हो तो वन क्या करो आप, सब ट्रैक भी करो, ठीक है। तो देखिए क्या बन जाएगा, ये ये बन जाएगा I is equal to integration d x, और ये आ गया अंडर रूट माइनस ये बन गया एक्स, ये बन जाएगा एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर और माइनस का कितना वन, ठीक है। ये अब माइनस को अंदर डिसॉल्व कर दीजिए तो ये अंदर जाएगा माइनस, तो ये क्या हो जाएगा रूट के अंदर ये माइनस इस पे अटैक करेगा तो क्या बना देगा उसको प्लस, और ये चीज़ किसमें आ जाएगी माइनस में, एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर। अब आपको क्या करना है, ये जो लास्ट में आपका टर्म बचा ना वन, <coughs> ये जो लास्ट में आपका टर्म बचा है, ये जो जिसको मैंने क्रॉप किया, आपको केवल इसको लेकर के क्रॉप करके, इसको लेकर के आपको इसको सॉल्व करना है। आइए तो इसको अपन सॉल्व करते हैं, देखिए किस तरीके से सॉल्व करेंगे। इतना पार्ट मैंने क्रॉप कर लिया। अब देखिए मैंने बताया था x की पावर वन, जहाँ पे देखो क्या मान लो, t मान लो, कास्ट तुम क्या होते, one minus x square direct formula होता है साइन इनवर्स एक्स का, तो कास्ट तुम t होते, तो मैं इसको t मान लूंगा तो लिखूंगा let x minus one equal to कितना t। So this will be d t by d x कर दीजिए, तो x का डिफरेंशिएशन कितना हो गया वन, तो डी एक्स ऊपर चला जाएगा तो डी एक्स इक्वल टू कितना हो गया d t. So so simple question बदल चुका अपना, डी एक्स की जगह डी टी आ जाएगा और अंडर रूट कितना हो गया वन माइनस टी का स्क्वायर, टी का स्क्वायर वन माइनस टी का स्क्वायर डायरेक्ट फार्मूला क्या होता है साइन इनवर्स एक्स, तो साइन इनवर्स टी हो जाएगा, तो I is equal to sine inverse कितना हो गया टी, और टी की वैल्यू पुट कर दीजिए कितना है one x minus one, so I is equal to हो गया sine inverse x minus one plus कितना सी आ चुका है। ये आपका क्वेश्चन बन जाएगा। तो बच्चों आपको जितने भी क्वाड्रेटिक वाले इक्वेशन हैं उनको सबको आपको कंप्लीटिंग द स्क्वायर करके ही आगे करना है, ठीक है जी।
चलिए तो कंप्लीटिंग द स्क्वायर के आप सारे पार्ट कर लेंगे। अब इसके आगे मैं आपको बता रहा हूँ एक और फॉर्मेट। क्या बता रहा हूँ? एक और फॉर्मेट। अभी तक आपने देखा कि क्वाड्रेटिक या तो ऊपर बना या तो नीचे बना। मतलब मैं क्या कह रहा हूँ आपके लिए, मैं कह रहा हूँ कि या तो a x square plus b x plus c जो है या तो आपका नीचे बना, ओके, या आ, तो आपने इसको क्या किया, जब आपने इसको सॉल्व किया तो जैसे पिछला क्वेश्चन आपने देखा क्या बन गया था, एक्स स्क्वायर या फाइनली उसको टी स्क्वायर बदल देते थे आप, तो t square plus minus a का स्क्वायर ये बना था। अगर आप under root a x square plus b x plus c करेंगे, ये फंस रहा है यहाँ से, अगर आप इसको x x square plus b x plus c करेंगे तो ये किस फॉर्मेट में जाएगा, ये जाएगा under root t square plus minus a square की फॉर्म में। अगर आप इसको one upon under root a x square plus b x plus c करेंगे तो किस फॉर्म में जाएगा, ये जाएगा integration one upon t square plus minus a square. बस मैक्सिमम इतने फॉर्म में जा सकता है। और इन सब के लिए आपने फॉर्मूले पढ़ रखे हैं, d x upon x square plus a square का भी होता है, x square minus a square का भी होता है, सबके आपके पास कोई ना कोई फॉर्मूले प्रेजेंट है। अब देखिए मैं आपको एक अलग नया फॉर्मेट बता रहा हूँ, उसमें आपके पास क्या रहेगा, एक लीनियर टर्म भी रहेगा, एक क्वाड्रेटिक भी रहेगा। समझिए, जैसे ये क्वेश्चन है, फॉर्मेट ये है, इंटीग्रेशन ऊपर रहेगा पी एक्स प्लस क्यू और नीचे रहेगा a x square plus b x plus c, ये रहेगा, या तो ये है। दूसरा I is equal to P x plus q ऊपर लीनियर टर्म और नीचे रूट के अंदर a x square plus b x plus c. और तीसरा क्या तरीका, तीसरा है integration p x plus q और रूट के अंदर a x square plus b x plus c. ये चीजें हैं, इन तीनों में एक ही पैटर्न यूज होना है, एक ही ट्रिक लगनी इसको सॉल्व करने के लिए। अगर आप इसको सॉल्व करना चाहते हैं तो एक ही ट्रिक से सॉल्व होगा। कैसा, आप कहिए पी एक्स प्लस क्यू, तुम मुझे ऐसे लग रहे हो, इस ट्रिक को मैं बोलता हूं ऐसा मौसम आया है, इस ट्रिक का नाम मैंने बनाया ऐसा मौसम आया है। तो मैं क्या कह रहा हूं, पी एक्स प्लस क्यू, ऐसा मौसम आया कि जो पी एक्स प्लस क्यू है वो क्या दिख रहा है, वो दिख रहा है डिफरेंशिएशन किसका, a x square plus b x plus c का।
अब ज़रूरी तो नहीं है कि वो उसका डिफरेंशिएशन होगा, या तो डिफरेंशिएशन का कुछ गुना होगा या कुछ कम ज़्यादा होगा, कुछ टाइम्स होगा या कुछ कम ज़्यादा होगा। तो उस टाइम्स को शो करने के लिए कितने टाइम से मैं क्या लगा देता हूँ यहाँ पे एन, और इसको यहाँ क्या लगा देता हूँ एन। अब तो एडजस्टमेंट हो ही जाएगा ना, क्योंकि तुम्हारा डिफरेंशिएशन करेंगे तो तुम डबल पावर के हो तो सिंगल पावर में बदलोगे, ये भी सिंगल पावर का है तो तुम भी सिंगल पावर के, ये भी सिंगल पावर में, तो डिफरेंस किसमें होगा, कोफिशिएंट में होगा या कांस्टेंट टर्म में होगा। तो मैंने वो एडजस्टमेंट कर ली के लिए यहाँ पे एम और एन बिठा दिया है, तो अपन उसको क्या कर लेंगे, एडजस्ट कर लेंगे। आइए करते हैं इसका एक क्वेश्चन, उस क्वेश्चन से आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। एग्जाम्पल नंबर आप टेन उठा लीजिए। एग्जाम्पल नंबर टेन का जो पहला क्वेश्चन है, देखिए आप, ये बैठा हुआ है एक्स प्लस टू इज नीचे है two x square plus six x plus five d x, ठीक है ना। तो एक चीज़ तो ये है कि आप अगर थोड़ा सा मेहनत कर जाएँ और थोड़ा सा जुगाड़ यहीं पर फिट कर लें तो इसको आप बिना कुछ मेहनत करें इसको बहुत आराम से आप सॉल्व कर सकते हैं। कैसे? ये देखिए टू एक्स स्क्वायर है, जब आप टू एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन करेंगे तो ऊपर कितना बनेगा, फोर एक्स, मतलब आपको किसकी ज़रूरत है, फोर की। तो क्या करिए, फोर का डिवाइड करिए और फोर का मल्टीप्लाई। तो चलिए मैं इस स्टेप में फोर का डिवाइड करता हूँ और फोर का मल्टीप्लाई कर देता हूँ। तो देखिए क्या बन जाएगा अपने पास, ये फोर एक्स प्लस कितना हो गया, eight, four x plus eight, और नीचे क्या बैठा, two x square plus six x plus कितना, फाइव। तो मेरे पहले टर्म की तो जुगाड़ बन चुकी है, टू एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन कितना आएगा, फोर एक्स आएगा, फिर सिक्स एक्स का डिफरेंशिएशन कितना आएगा, सिक्स आएगा। तो अब थोड़ा सा देखिए, तो देखिए मैं इसको क्या करता हूँ, वन बाई फोर, क्या मैं four x plus six plus two लिख सकता हूँ? छः और दो कितना होता है, आठ, और अपॉन में two x square plus six x plus कितना, फाइव, ठीक है। अब इसको दो पार्ट में आप ब्रेक करिए, माइनस टू क्यों करेंगे, आपने आठ को ही तो छः प्लस दो लिख दिया, आप कंप्लीटिंग द स्क्वायर थोड़ा ना कर रहे हैं, एडजस्टमेंट कर रहे हैं ना।
माइनस टू नहीं आएगा
अब देखिए आप क्या करेंगे, आप लिखेंगे इसको वन बाई फोर, ठीक है ना, ब्रैकेट के अंदर four x plus six divided by two x square plus six x plus कितना, फाइव, और plus two upon four x, two x square plus six x plus कितना, फाइव। ये आपने दो पार्ट में इसको ब्रेक कर दिया। अब देखिए इसके क्या है, ये जो है अगर आप इसको t मानोगे तो ये डायरेक्टली dt बन जाएगा, कि ध्यान से देखो इसका डिफरेंशिएशन ये बैठा है, अगर ये t है तो ये क्या है, dt। आप यहीं पर देख लो, आप कहोगे t is equal to two x square plus six x plus five लोगे तो इसका डिफरेंशिएट कर दीजिए, d t by d x equal to कितना हो जाएगा, टू एक्स का कितना हो जाएगा, फोर एक्स और प्लस कितना, सिक्स, तो फोर एक्स प्लस सिक्स और साथ में डी एक्स, D x equal to कितना बच गया? डी टी मतलब ये जो पूरी चीज़ है इसके संगे जगह पे आप क्या रख सकते हो? डी टी तो वन बाई फोर ऊपर कितना बच गया जी? डी टी ऊपर कितना बच गया? डी टी और नीचे कितना है? टी तो डी टी बाई टी क्या बन जाएगा? लॉग टी तो ये तो बहुत ईजी होगा सॉल्व करना। तो और बाकी दूसरा जो पार्ट है two upon two x square plus six x plus कितना? फाइव इसको आपको कंप्लीटिंग द स्क्वायर से सॉल्व करना पड़ेगा। चलिए इसको मैं कंप्लीटिंग द स्क्वायर से सॉल्व करता हूँ, ठीक है ना? चलिए तो दूसरा वाला जो पार्ट है उसको अपन कंप्लीटिंग द स्क्वायर से सॉल्व करते हैं। यस ओके, देख लें किसमें ये पार्ट जो प्लस में है कि माइनस में है। ये वाला पार्ट माइनस में है, ओके, और बाहर वन अपॉन फोर बैठा है। चलिए उसको बाद में सॉल्व कर लेंगे अपन। ये वाला पार्ट माइनस में, तो माइनस चलते रहेगा, उससे अपन का कोई लेना देना नहीं है। बेटा देखिए ऊपर क्या बैठा था, टू बैठा था, और नीचे है two x square plus six x plus five. तो क्या करेंगे कंप्लीटिंग द स्क्वायर के लिए, सबसे पहले ऊपर से टू है, नीचे से आप टू कॉमन ले लीजिए, तो ये कितना बच गया, x square plus three x plus five by three, two common, two से टू क्या हो गया, कट गया, अच्छी बात है। तो यहाँ से देखिए इस माइनस को हटा दो, बाद में रख देंगे, और यहाँ पे डी एक्स है।
फाइव बाई टू आएगा ना।
क्या बेटा, हाँ thank you so much, five by two आएगा।
फाइव बाई टू
चलिए अब देखिए, अब आपको कंप्लीटिंग द स्क्वायर बनाना है। कंप्लीटिंग द स्क्वायर मेनली दो टर्म पे डिपेंड करती है, इस पे और इस पे। तो डी एक्स ऊपर बैठा हुआ है, नीचे completing the square a square, क्या है जी, ए स्क्वायर प्लस टू का मल्टीप्लाई एक्स की जगह ए की जगह कौन है, एक्स है। बच क्या गया भाई साहब, थ्री बच गया क्योंकि ये थ्री था, और इस टू का मल्टीप्लाई किया तो टू का क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे। देखिए ध्यान से आप देखेंगे तो टू से टू कैंसिल हो जाएगा, केवल क्या बचेगा, थ्री एक्स। तो लिखने का तरीका टू का डिवाइड और टू का मल्टीप्लाई, तो पहले टू का आपने मल्टीप्लाई किया और टू का क्या किया, डिवाइड किया। तो a square plus two a b, b की पहचान हो चुकी है, बी कितना आया है, थ्री बाई टू। तो इक्वेशन बनाने के लिए अपन को क्या करना पड़ेगा, इसका होल स्क्वायर ऐड करना पड़ेगा, थ्री बाई टू का होल स्क्वायर, और जो आप एक्स्ट्रा ऐड कर रहे हो उसको आप एक्स्ट्रा माइनस भी करना पड़ेगा, माइनस थ्री बाई टू का होल स्क्वायर, और बात की चीज़ ये बची थी कितनी, फाइव बाई टू। चलिए देखिए यहाँ से लेकर के यहाँ तक आपका कंप्लीट स्क्वायर बन चुका है, जिसको मैं लिखूंगा कितना, जिसको मैं लिखूंगा d x upon x plus three by two का होल स्क्वायर। चलिए अब इसको सॉल्व करता हूँ। देखिए कितना बनेगा, नाइन बाई फोर, वो भी माइनस का, और फाइव बाई टू प्लस का। तो एक काम करो, फाइव बाई टू प्लस का आगे ले आओ और नाइन बाई फोर क्या ले आओ, पीछे ले जाओ, जिससे अपन इसको आराम से सॉल्व कर सकें। तो ये कितना बनेगा, d x upon x plus three by two का होल स्क्वायर। ओके, टू और फोर का एलसीएम कितना आ जाएगा भाई साहब, फोर आ जाएगा। कितना आ जाएगा, फोर। ओके, और टू में फोर है, ये देखिए फोर में टू का डिवाइड किया कितना आया, टू आया, टू, हाँ टेन, और माइनस कितना, नाइन। क्लियर हो गया। तो मतलब ये फाइनली हमारे पास क्या बन के आएगा, ये हमारे पास फाइनली आएगा d x upon x plus three by two का होल स्क्वायर प्लस टेन में से नाइन का कितना, one, one by four, one by four को मैं क्या लिख सकता हूँ, वन अपॉन टू का Whole square. देखिए मैं हमेशा बोलता हूँ ना कि कोई भी स्क्वायर एक फॉर्मूला रहेगा, क्या फॉर्मूला बनेगा? X square plus a square. अब इसमें एक्स की पावर वन है तो इसको क्या सपोज कर लीजिए? टी। क्या सपोज कर लीजिए? टी। तो x plus three by two को टी सपोज कर लीजिए अगले स्टेप में। तो x plus three by two को आपने टी सपोज कर लिया, डिफ्रेंशिएट कर दीजिए टी के x के रिस्पेक्ट में, d t by d x equal to one, यानी डी एक्स इक्वल टू कितना? अब आ जाइए अपने मेन इंटीग्रेशन में जिसमें आप थे। तो देखिए मेन इंटीग्रेशन जो अपना है I is equal to, मैं लिखता जाता हूँ, देखिए I is equal to one upon four, I is equal to one upon four बाहर बैठा है, okay, d t by t, okay, one upon four d t by t, d t by t क्या बन जाएगा? लॉग टी। क्या बन जाएगा जी? लॉग ऑफ टी बन जाएगा, ओके। फिर बीच में क्या है? माइनस है। बीच में क्या है? ये देखिए बीच में माइनस पड़ा हुआ है ऊपर। फिर उसके बाद जो अपन ने क्या सॉल्व किया है, अपन ने आया है d x upon x square plus, sorry d x upon x plus three by two plus one by two का होल स्क्वायर। तो ये आ जाएगा अपने पास में <clears throat> इंटीग्रेशन डी एक्स अपॉन, हाँ, x plus three by two को अपन ने क्या माना है, टी का होल स्क्वायर और प्लस वन बाई टू का होल स्क्वायर। माफ कीजिएगा, यहाँ डी एक्स की जगह कितना आ जाएगा, डी टी, कितना आ जाएगा, डी टी। अब तो बहुत सिंपल है भाई, so I is equals to one by four log t अंदर ही अंदर, और इसका आप क्या आप जानते हैं, इसका फॉर्मूला होता है d x upon x square plus a square का डायरेक्टली फॉर्मूला होता है one upon a tan inverse x upon a, okay, इसका होता है one upon a tan inverse x upon a, ठीक है ना। तो इसको हम सॉल्व करेंगे तो ये आएगा वन अपॉन ए। तो देखिए यहाँ पे हमारे पास में one upon d x upon x square plus a square is equal to one by a. तो देखिए one upon one by two, okay, a की जगह कौन बैठा है, one by two, tan inverse x की जगह नहीं है टी है, टी अपॉन ए, ए की जगह वन बाई टू है तो।